Hello everyone, welcome again to learn with Etiman. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं शिक्षक भर्ती परिणाम को लेकर, जहां सभी बच्चों ने यह चाहा था सबसे पहले जो है फर्स्ट ग्रेड का रिजल्ट आए और इन बच्चों को जो है ज्वाइनिंग सबसे पहले मिले, ठीक है। और रिजल्ट जो है वो धीरे धीरे मैंने आपको कहा था सबके आ जाएंगे और मैक्सिमम बच्चों के जो है वो आ ही चुके हैं, जो, जिसमें संख्या सबसे अधिक होती है जिन सब्जेक्टों में, तो उनके रिजल्ट आ गए हैं और ज्वाइनिंग भी जो है वो सबसे पहले इन्हीं बच्चों को मिलेगी, ठीक है। तो व्याख्याता का परिणाम पहले आया है तो ज्वाइनिंग भी इन्हीं को मिलेगी। बच्चों की काफ़ी चिंताएं जो हैं वो दूर हुई हैं, क्योंकि अगर उनका 2nd grade और थर्ड ग्रेड में जो है अगर उनका नंबर आता तो भी वो फर्स्ट ग्रेड को ही लेते, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट ग्रेड में आप देखते हैं वेतन जो है काफ़ी अच्छा है, 2nd grade और थर्ड ग्रेड की तुलना में बहुत अच्छा है, ठीक है। वहीं पर दूसरी अगर हम बात करें 2nd grade के परिणाम को लेकर, तो इसका रिजल्ट जो है वो अभी तक आ जाना चाहिए था, बट यहाँ पर काफ़ी कमियाँ जो है वो आप लोगों को सभी को पता है, काफ़ी कमियाँ जो है देखने को मिली हैं। हालांकि रिजल्ट के बारे में जो है यहाँ पर भी बहुत अच्छे तरीके से बारीकी से जो है वो काम हो रहा है और ये भी है कि जून में जो है इसका भी रिजल्ट जो है वो जारी हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ जो है मालूम हुई है कि जून तक जो है इसका रिजल्ट आ जाएगा। मई में जो है इसकी आने की जो है वो बिल्कुल ना के बराबर संभावना है। ये कहा जा रहा है कि मई में तो इसके जो है रिजल्ट नहीं आएगा, लेकिन 2nd grade का अगर रिजल्ट आ जाता और अगर रिजल्ट भी थोड़ा सा लेट आ रहा है, लेकिन थर्ड ग्रेड से पहले अगर इसकी ज्वाइनिंग हो जाती, काफ़ी बच्चों को जो है यहाँ पर भी हेल्प हो जाएगी, जिन बच्चों के मार्क्स जो हैं थोड़ा सा कम रह गए हैं, ठीक है, या एक दो मार्क्स से जो है वो रह जाएंगे। तो 2nd grade में तो ये समझिए थोड़ा क्वेश्चन मार्क जो है लगा हुआ है, क्योंकि जब किसी चीज़ में कमी होती है तो उसकी भरपाई करने के लिए समय भी चाहिए होता है। लेकिन रिजल्ट के बारे में आप पॉजिटिव रहिए, आप लोगों ने यदि मेहनत की है तो आपका रिजल्ट जो है वो बिल्कुल अच्छा ही आएगा। जैसा कि आपने फर्स्ट ग्रेड के रिजल्ट में देखा कि छः या सात बच्चों के किसी सब्जेक्ट में पाँच या छः बच्चों के या फिर चार या पाँच बच्चों के जो है रिजल्ट को रोक दिया गया है, वो लोग नकल करते हुए पाए गए या कोई भी कारण हो सकता है। तो यहाँ पर भी बिल्कुल ऐसा ही जो है वो होगा, बिल्कुल फेयर यहाँ पर डिसीजन लिया जा रहा है, इसलिए टाइम यहाँ ज़्यादा लग रहा है, ठीक है। थर्ड ग्रेड का परिणाम जो है वो कब तक आएगा, जहां पर rajasthan कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से जो ये एग्ज़ाम लिया गया था तो इसमें कहा गया था कि रिजल्ट जो है वो जल्द से जल्द जारी हो जाएगा। पहले हमने देखा कि अप्रैल की बात हो रही थी, अप्रैल के माह में जारी हो जाएगा, लेकिन एंडिंग तक जो है बच्चे इंतज़ार करते रहे, नहीं जारी हो पाया। यहाँ पर समस्या क्या आ गई, यहाँ पर जो है क्वेश्चन जो है उनमें इतनी गलतियाँ मिली हैं और जिस वजह से बच्चों ने ऑब्जेक्शन किया है, ठीक है। अब ऑब्जेक्शन किया है तो हर क्वेश्चन पर जो है बोर्ड को यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से देखना होगा, क्योंकि एक एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन जो है काफ़ी बच्चों की संख्या जो है वो पीछे भी कर देता है, आगे भी कर देता है, ठीक है। अगर एक क्वेश्चन सही माना जाएगा तो उसमें काफ़ी बच्चे आगे हो जाएँगे और एक क्वेश्चन अगर गलत होता है तो काफ़ी बच्चे पीछे हो जाते हैं। तो यहाँ पर बच्चों की ज़िंदगी का सवाल है, आप थोड़ा सा वेट तो कर ही सकते हैं। अगर आपका क्वेश्चन सही है तो आपको दो मार्क्स उसके मिलते हैं, ठीक है। तो अप्रैल में जो है डिसाइड हुआ था अप्रैल में रिजल्ट आएगा, लेकिन नहीं आ पाया। उसके बाद कहा कि मई के जो है फर्स्ट वीक में जारी हो जाएगा, लेकिन इतने ज़्यादा क्वेश्चन किसी ने नहीं सोचा था कि इतने ज़्यादा क्वेश्चन पर आपत्तियां आ जाएंगी, ठीक है। लेकिन काम जो है वो लगातार चल ही रहा है। अभी हाल ही में आपने जो है एक नोटिस जो जारी हुआ कि जो लेवल वन है उसकी संशोधित विषयवार जो पदों का वर्गीकरण किया गया है, यानी कि इन सब चीज़ों से ये पता लग रहा है कि काम तो जारी है, ठीक है। तो यहाँ पर मई के एंड या फिर आप जून के फर्स्ट वीक में ये मानिए कि रिजल्ट जो है वो जारी हो जाएगा। सबसे पहले किसका परिणाम आएगा, तो इतने सारे जो हैं विद्यार्थी हैं और रिजल्ट एक साथ जारी कर पाना जो है वो बोर्ड के लिए मुश्किल है। इसीलिए बोर्ड जो है वो अब क्या करेगा, बोर्ड जो है वो सबसे पहले जो है वो लेवल वन का रिजल्ट जारी करेगा, उसके बाद जो है लेवल टू का रिजल्ट जारी होगा। लेवल टू में भी सबसे पहले किसका रिजल्ट जारी होगा, तो एसएसटी वाले बच्चे जो है तैयार रहें, सबसे पहले एसएसटी वाले बच्चों का ही रिजल्ट जो है जारी होने की पूरी पूरी संभावना है, ठीक है। दावा किया जा रहा है कि सबसे पहले एसएसटी का रिजल्ट जो है वो जारी होगा। सभी परिणाम जो है वो पंद्रह जून तक आ जाएंगे, ठीक है। ये चीज़ जो है ध्यान में रखिए कि जो है लगभग जो है वो एक महीने के अंदर जो है लेवल वन लेवल टू के सभी विषयों के परिणाम जो है वो आ जाएंगे। अब यहाँ पर बच्चे जो हैं काफ़ी जो हैं ये सोचने लग जाते हैं कितने दिन हो गए जो है रिजल्ट ही जारी नहीं हो पा रहा है। आप खुद सोचिए, अब अगर आप जो है वो किसी स्कूल में आपकी ज्वाइनिंग हो जाती है तो स्कूल में भी आप देखेंगे कि बच्चे जो एग्ज़ाम देते हैं, चाहे वो बोर्ड का एग्ज़ाम हो चाहे स्कूल में लिए जाने वाले एग्ज़ाम हो, तो वहाँ पर भी जो है टाइम चाहिए होता है, ठीक है। रिजल्ट जारी करने के लिए जो वहाँ पर भी कम से कम बीस या तीस दिन का टाइम जो है वो लिया ही जाता है, तभी फेयर तरीके से रिजल्ट जो है वो जारी हो सकता है। यहाँ पर जो है आप देखते हैं कई जो है ट्विस्ट जो है वो आए हैं एग्जाम में। First grade, second grade, third grade एक साथ एक तो एग्जाम हो गए, ठीक है, जहाँ पर बच्चों के सामने भी ये समस्या रही कि फर्स्ट ग्रेड का अच्छे से तैयारी करें या 2nd grade की करें या थर्ड ग्रेड की करें, करें, ठीक है। जब बच्चों के सामने ये समस्या आई, लेकिन बच्चों को तो एग्जाम देना ही था, वहीं थर्ड ग्रेड में तो सिलेबस ही चेंज कर दिया गया, कम टाइम मिला तो बच्चों ने हड़बड़ाहट में जो है एग्ज़ाम दिया, ठीक है, क्योंकि सिलेबस को complete कर पाना जो है संभव नहीं था। हालांकि मैंने आप लोगों को सिलेबस जल्द से जल्द जो है वो करवाने की पूरी पूरी कोशिश की, ठीक है।
तो फ़र्स्ट ग्रेड का जो है वो अब आ ही चुका है। बच्चों के चेहरे पर जो बिल्कुल मुस्कुराहट है, जिन बच्चों के जो है रोल नंबर उनको नज़र आए हैं। ऐसे ही जो है वह आप लोग भी जो बिल्कुल हंसेंगे, मुस्कुराएँगे जब आपका रिज़ल्ट आपके सामने होगा। तो बिल्कुल चिंता करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। जिनको लग रहा है, जिनको थर्ड ग्रेड में लग रहा है कि उनके 80 प्लस जो है वो मार्क्स हैं, वो अभी भी जो है वो पॉजिटिव रहें, ठीक है, अभी भी जो है वो सकारात्मक बने रहें, क्योंकि ये समझिए 99 परसेंट जो है उनके चांसेस हैं। जिनके 80 प्लस मार्क्स हैं उनके 99 परसेंट जो है वो चांस हैं कि उनका रिजल्ट जो है उनको अच्छा मिले, ठीक है। तो ये चीज़ बिल्कुल आप लोग जो है वो निराश ना हो कि हमारे तो इतने कम मार्क्स रह गए और अब हम क्या करें। 80 प्लस मार्क्स वाले जो हैं वो अभी भी पॉजिटिव रहें, चाहे कोई भी चैनल आपको कट ऑफ बताए, ठीक है, और ये कहे कि 85 से ऊपर वाले जो हैं उन्हीं का सिलेक्शन हो सकता है, तब आप नहीं मानेंगे। आपको मान के चलना है कम से कम 80, ठीक है, कम से कम 80 अगर हैं आपके तो भी आप जो है यहाँ पर आपको जो है अच्छा रिजल्ट मिल सकता है इसका। तो बिल्कुल सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जितना सोचेंगे उतना ही ज़्यादा जो है वो माइंड ख़राब होता है। यहाँ पर जिनके 80 से कम है तो उनके लिए मैं यही कहना चाहूँगी कि आप लोग जो हैं rajasthan जीके की बुक और एनसीईआरटी जो बुक है, ठीक है, और rajasthan बुक, इसको आप उठा लें, इसको तैयार करने में लग जाएँ, क्योंकि आप बच नहीं सकते हैं इन दोनों चीज़ों से। यदि आप बचने की कोशिश करते हैं तो आप भूल जाएँ कि आपका कहीं सिलेक्शन होगा, ठीक है। कहने में तो बुरा लगता है, कई बच्चे जो हैं वो गाइड का यूज़ करते हैं, कई सोचते हैं कि कोचिंग कर लेंगे, ठीक है, जहाँ पर टॉपिक वाइज करा दिया जाएगा तो हम हमारा हो जाएगा। टॉपिक वाइज भी वहीं पर हो सकता है जहाँ पर इन बुक का यूज़ करके ही आप लोगों को नोट्स प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं। और जैसा कि पिछली भर्ती में आप देख रहे हैं कि 2nd grade के, थर्ड ग्रेड के जो हैं वो मैंने एनसीईआरटी और rajasthan बुक के ट्वेल्थ तक के थर्ड ग्रेड में आप लोगों को नोट्स प्रोवाइड करवाए, इसी से आप लोगों को पढ़ाया। इसके अलावा किसी भी बुक को मैंने हाथ भी नहीं लगाया और आज तक नहीं लगाया है, क्योंकि मुझे पता है कि बच्चों के क्वेश्चन जो है वो इन बुक में से ही आते हैं। ऑब्जेक्शन जब करते हैं क्वेश्चन के ऊपर बच्चे तो इन बुक को ही लेकर दिखाएँगे, कोई इतना कोई तो ऑथेंटिक प्रूफ चाहिए ही होता है। यही बात जो है वो 2nd grade सिलेबस में रहती है, ठीक है, वहाँ पर थोड़ा लेवल जो है वो बढ़ जाता है, आपको ग्रेजुएशन तक की बुक लेनी पड़ती है। लेकिन एनसीईआरटी rajasthan बुक जो है वो आप लोग सिक्स से ट्वेल्थ तक जो है वो अगर पढ़ गए तो आपको first grade, second grade, third grade किसी में भी आपको कोई रोक नहीं सकता है, क्योंकि ये तो बेस है।
ठीक है, और अगर हम बात करें कि ऐसे बच्चे जो पहली बार जो है वो REET का एग्ज़ाम देंगे, REET प्री का एग्ज़ाम देंगे, तो उनको मेरा कहना है कि केवल सिक्स से टेंथ तक ही पढ़िए, इसके आगे पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। अगर आप REET मेंस की तैयारी कर रहे हैं, REET मेंस की तैयारी कर रहे हैं, तो आप सिक्स से ट्वेल्थ तक की पढ़िए, एनसीईआरटी प्लस rajasthan की बुक जो स्कूल में चल रही है, ठीक है। आपको कोई नहीं रोक सकता कि आपके जो है वो हंड्रेड मार्क्स से ऊपर जो है वो आपके आएंगे ही आएंगे, और यहाँ पर सिलेक्शन हो भी जाता है। हंड्रेड प्लस जिसके मार्क्स होते हैं उसको सोचने की भी ज़रूरत नहीं होती है। मैंने कई बार जो है वो बच्चों को यही चीज़ कही है, लेकिन जिसमें फिफ्टी परसेंट बच्चे सुन लेते हैं और वही काम करते हैं, और कुछ बच्चे जो है वो इग्नोर कर देते हैं। जब उनका रोल नंबर नहीं नज़र आता है उनको रिजल्ट के दौरान, तब वो आकर इन्हीं बुक्स को पढ़ते हैं, क्योंकि इनसे आप बच ही नहीं सकते हैं। paper ही आपका इन बुक से बनाया जा रहा है, तो आप जो है वो कहाँ जाओगे, ठीक है। अगर कुछ बच्चे सोचते हैं हमारे पास टाइम का अभाव है, टाइम की कमी है, तो क्या करेंगे हम हम जो है गाइड ले लेंगे, लेकिन ये सबसे ज़्यादा गलत रहता है। आप लोग एनसीईआरटी rajasthan बुक अभी आपके पास टाइम है, जिनके 80 प्लस नहीं है, 80 से कम मार्क्स हैं, वो बच्चे जो हैं 80, सॉरी मैंने आप लोगों को मार्क्स बोल दिया है, 80 क्वेश्चन जिसके सही नहीं है, 80 से कम है, और जिनको कोई भी कैटेगरी का जो है प्रॉफिट भी नहीं मिलेगा, तो वो बच्चे जो है वो एनसीईआरटी और rajasthan की बुक जो है वो पढ़ना स्टार्ट करें। चैनल पर सबसे पहले मैंने आप लोगों को यही चीज़ करवाई है। इसके अलावा मैं आप लोगों को कहीं भी भटकाती नहीं हूँ, आपको सिंपल वे में यही बताती रहती हूँ कि इन्हीं बुक को पढ़िए, चाहे आप खुद पढ़ें, चाहे चैनल पर पढ़ें, चाहे आप जो है वो मेरा कोर्स लें, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है जैसा आपको अच्छा लगता है, ठीक है। तो यहाँ हम इस वीडियो में बात कर रहे थे कि फर्स्ट ग्रेड का रिजल्ट जो है वो समझिए आ ही गया, 2nd grade का जो है वो जून में इसका परिणाम जो है वो देखने को मिल सकता है। कोशिश जो है वो यही बोर्ड की रही है, लेकिन थर्ड ग्रेड का जो है ये आप, आप देखिएगा कि आप लोगों को मई के एंडिंग तक और जून पंद्रह तक, ठीक है, जून पंद्रह तक जो है वो आपको सभी को रिजल्ट देखने को मिलेंगे। सबसे पहले लेवल वन का आएगा, फिर लेवल टू का, और जिसमें भी एसएसटी के सब्जेक्ट का आएगा, तो आप तैयार रहिएगा। और बार-बार जो है इस चीज़ में बिल्कुल भी दिमाग मत लगाइए कि रोज़ आप जो है वो देखने को बैठ जाएं कि रिजल्ट जो है वो कब आ रहा है, रिजल्ट कब आ रहा है, ठीक है। क्योंकि जहाँ काम चल रहा होता है तो वहाँ उसको देखकर अंदाज़ा लगाया जाता है कि रिजल्ट जो है इतनी डेट तक जो है वो आ जाएगा, ठीक है। तो रोज़ रोज़ इस चीज़ को जो है वो पूछने से या देखने का कोई भी मतलब नहीं होता है। जो आप काम कर रहे हैं उसी को करते चलिए, क्योंकि बार बार जो है आप और भी चैनल पर यही चीज़ जो है वो जाकर देखेंगे तो आपका समय ही ख़राब होगा। मैंने जब आपको बता दिया है कि यदि आपके 80 प्लस जो है वो क्वेश्चन सही हैं तो आप जो है वो बिल्कुल सकारात्मक रहें, आपका रिजल्ट जो है वो आपको अच्छा मिलेगा। अगर आपके 80 प्लस नहीं है, 80 से कम जो है वो आपके क्वेश्चन सही हुए हैं एग्ज़ाम में, थर्ड ग्रेड के एग्ज़ाम में, तो आप बिल्कुल मार्केट जाएँ, एनसीईआरटी बुक जो है वो उठाएँ सिक्स से ट्वेल्व तक की और उसको पढ़ना चालू कर दें। सिक्स से ट्वेल्व तक इसलिए बता रही हूँ क्योंकि यहाँ पर अगर जो बच्चे रीट प्री का एग्ज़ाम देंगे उन्हें सिक्स से टेंथ तक की पढ़नी है, वही बुक पढ़नी है। उसके बाद दो क्लासेस और बढ़ जाएँगी रीट मेंस के लिए, ठीक है। और rajasthan की जो बुक है, rajasthan जीके की, हमारा rajasthan की जो बुक है सिक्स से ट्वेल्व तक की, वो तो आपके लिए कंपलसरी है। आप किसी भी एग्ज़ाम को दें rajasthan में, वहाँ आप इन बुक के द्वारा ही जो है जीत सकते हैं। तो इस वीडियो को यहीं पर जो है स्टॉप करेंगे। यदि आपको मेरी बात जो है समझ में आई तो आप लोग इसको फॉलो करें, एनसीईआरटी rajasthan जीके की बुक जो है वो पढ़ें। हालांकि चैनल पर भी मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ एनसीईआरटी rajasthan जीके, लेकिन बच्चों की संख्या इतनी कम है कि मेरा भी मन नहीं लगता है कम बच्चों की संख्या देखकर कि बच्चे जो हैं वो इंटरेस्ट ही नहीं ले रहे हैं, क्योंकि बच्चे यूट्यूब पर बस यही सर्च करते हैं कि कौन जो है वो अभी भी जो है वो उनके जितने क्वेश्चन सही हुए हैं उतनी कट ऑफ बता दे। ऐसा नहीं होता है, जितना आप करके आए हैं रिजल्ट भी आपको उतना ही मिलेगा, किसी के बताने से कुछ नहीं होता है। आप लोग जो है वो बिल्कुल ऑथेंटिक जब आ जाएगा रिजल्ट उसका वेट करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.